nagpur जिले में बुधवार को कोविड से 27 संक्रमितों की मौत हो गई। इसके साथ ही मृतकों की कुल संख्या 400 तक पहुंच गई है। मृतकों का आंकड़ा 400 के स्तर पर पहुंचने में 130 दिन लगे। 5 अप्रैल को nagpur में पहली मौत हुई थी। उसके बाद मौत का सिलसिला शुरू हो गया। अगस्त महीने के 12 दिनों में दो सौ तिहत्तर संक्रमितों की जान जा चुकी है। इससे ही अंदाजा लगाया जा सकता है कि कोविड का संक्रमण उग्र हो चुका है। बुधवार को शहर में 24, ग्रामीण में 2 व जिले के बाहर के एक संक्रमित की मौत हो गई है। वहीं बुधवार को 621 नए संक्रमित मिले हैं। इसके साथ ही संक्रमितों की कुल संख्या दस हजार नौ सौ बयासी पर पहुंच गई। इसमें शहर के 413 तथा ग्रामीण के 208 मरीज है। अच्छी बात यह रही कि 312 मरीज स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। कुल 5327 मरीज स्वस्थ होकर अब तक घर लौट चुके हैं। लेकिन जिस रफ्तार से मरीज मिल रहे हैं उस रफ्तार से मरीज स्वस्थ भी हो रहे हैं। इसी वजह से रिकवरी रेट गिरकर अड़तालीस दशमलव पचास फीसदी पर पहुंच गया। मेडिकल में 3 मरीजों की मौत हुई। इसमें गंजीपेट निवासी 68 वर्षीय महिला, कामठी निवासी 65 वर्षीय महिला, 47 वर्षीय पुरुष की मौत, मेयो में 10 की मौतें हो गई है। इसमें सोमलवाड़ा निवासी 59 वर्षीय महिला, कलमेश्वर निवासी 52 वर्षीय पुरुष, 60 वर्षीय अज्ञात पुरुष, यादव नगर निवासी 65 वर्षीय पुरुष, गिट्टी खदान निवासी 65 वर्षीय पुरुष, नंदनवन निवासी 68 वर्षीय महिला, विश्राम नगर निवासी 45 वर्षीय पुरुष, यशोधरा नगर निवासी 23 वर्षीय महिला, तांदापेट निवासी 39 वर्षीय महिला, वरोरा चंद्रपुर निवासी 50 वर्षीय महिला का समावेश है। इसके अलावा शेष मृतकों की जानकारी जिला शल्य चिकित्सक कार्यालय की तरफ से उपलब्ध नहीं कराई गई। nagpur जिले में अब तक हुई मौतों में दो सौ उनासी मौतें शहर की है तो 68 ग्रामीण तथा 53 जिले के बाहर की है। वहीं कुल संक्रमितों में 7,609 शहर तथा 3,373 ग्रामीण के है। शहर के आंकड़ों में जिले के बाहर से आए 130 मरीजों का भी समावेश है। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।